Methyl hex 2 ene on reaction with HBr in presence of peroxide forms an addition product A. The number of possible stereoisomers for A is. Now इसमें देखिए गाइस, सो ये देखिए गाइस, ये हो गया 3 मिथाइल हेक्स 2 ईन हो गया। ओके, सो इसमें HBr के साथ रिएक्शन करती है in the presence of peroxide कोई भी। तो वी नो गाइस, अगर इसमें peroxide नहीं होता तो ये डबल बॉन्ड पड़ के मोस्ट स्टेबल पोजीशन में कार्बोकेटायन बनाता है और वहां पे बी आर नेगेटिव जुड़ जाता। लेकिन peroxide की प्रेजेंस में एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट है जो वो प्रीफर होता है, यानी जो एक तरह से समझे कि जब ये बॉन्ड टूटेगा तो लीस्ट स्टेबल कार्बोकेटायन वाली पोजीशन पे तो एंटी मार्कोनिकोव प्रोडक्ट बनेगा। तो यानी सी एच थ्री सी जो सी एच है यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज बनेगा, बॉन्ड टूटेगा तो C H C H three और ये आपका C H two C H two C H three इधर। ओके, सो जब मैं, अ, पॉजिटिव चार्ज है ये, अ, बी आर नेगेटिव जुड़ के अपना यहाँ पे जुड़ गया, ये तो हो गया। लेकिन इसमें क्या है total number of stereoisomers for A. तो इसमें देखिए मैं नंबर ऑफ कायरल सेंटर कर लेता हूँ, उसको दोबारा से ड्रॉ कर लेता हूँ। ओके, सो ये हो गया। अब इसमें कायरल सेंटर्स कितने हैं, एक तो ये हो गया आपका और एक ये हो गया कायरल सेंटर, इसके अलावा तो नहीं है, तो कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री भी नहीं है। तो इस केस में दो कायरल सेंटर हैं तो आपको कैसे बनाना है, देखिए दो तरीके हैं, या तो वैसे बना लो R S R S R R S S, कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है तो 1 2 3 एंड 4 टोटल बन गए। ओके, नहीं तो अगर आपको देखना है इसका एक फॉर्मूला भी होता है। फॉर्मूला क्या होता है कि two to the power N, अगर कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, वो वीडियो देख लेना गाइज Avesh Chemistry चैनल पे, अ, कि how to count plane, uh, number of stereoisomers with using formula. तो to the power N formula होता है, अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है तो एन की वैल्यू क्या होगी, number of chiral centres 2 and 4, यहां से भी आप डायरेक्ट निकाल सकते हो। सो फिलहाल इसका जो आंसर क्या है 4। आई होप आपको समझ में आएगा।